दोस्तो नमस्कार मैं हो डॉक्टर स्रीपतित्र पाठी बैदिक जोतिस मांता है कि पूरी दुनिया का बर्दमान और भविश्य ग्रहों की इस्थिति और गोचर पर हिंदि भर करता है आपको बता दें यदि किसी जातक की जन्म कुंडली में ग्रहों का सुभशन योग बन रहा होता है तो कम महनत में भी वह भुलंदियों को छू लेता है आस्मान में उन्नति के साथ चला जाता है जबकि अगर किसी जातक की जन्म कुंडली में ग्रहों की इस्थिति नकारात्मत नतीजे देने का योग बना रहा हो तो उस जातक को लाख कोशिस करने के बावजूद भी उसे सफलता नहीं मिलती उसकी उन्नति महीं होती जाहिर है कि सबकुछ ग्रहों के चाल इमम इस्थिति पर नेवर करता है ग्रहों की कुंडली में क्या इस्थिति है ग्रहों का क्या सुभ योग है ग्रहों का शुभ असुभ इस्थिति और उन पर आपके जीमर पर प्रभाव समझने में ब्यक्तिगर कुंडली जो है आपकी बहुत बड़ी भूमिका निभाती है यह काफी लाबदायर शिद्ध सावित होती है ऐसे में आज हम आपको इस विडियोस के माध्यम से यहां बताने वाले हैं कि कुंडली में सुर्ज मंगल बुद्ध की अगर इस्थिती किसे भी जातक की जन्म कुंडली में बन रही है तो उसके करियर पे उसके ब्योसाई पे उसके जीवन पे वह क्या असर डालते हैं इसके साथ ही हम आपको कुछ बेहद सरल उपाई भी बताने वाले हैं जिनसे आप इन ग्रहों को और भी मजबूत कर सकते हैं सुर्ज मंगल और बुद्ध का करियर पर प्रभाव जो है आई हम बता रहे हैं बैदिक जोतिस के अनुशार किसी भी जातक के जीवन में सुर्ज का बहुत ही बिशियस मात्व है इनकी अम्रित रुपी रस्मियों के द्वारा ही जीव की उत्पत्ति होती है जोतिस में इन्हें आत्मा का कारक, सोध परक, काल्ज करने वाला, राज जोग प्रदान करने वाला, कुशन प्रशासक, नतित तो छमता वाला, यस तथा कृति प्रदान करने वाले ग्रह के रूप में जाना जाता है जन्म कुंडली में इनकी इस्थिति जातक के जीवन की दसा दिशा बदलने में बहुत ही महत्वपूर भूमिका निमाती है ब्यक्ति के जीवन की सफलता और असफलता का ग्राफ बहुत हद तर सुर्ज की इस्थिति पर निर्भर करता है किसी ब्यक्ति की नौकरी और करियर का या ब्योसाई में तरक्की पाने के लिए निश्चित रूप से सुर्ज का बैतर होना, सुर्ज का सुब होना अत्यम्त जरूरी है इसके बिना किसे भी ब्यक्ति को सफलता मिल नहीं पाती है सुर्ज जगत पिता है, सुर्ज की सक्ति से समस्त ग्रह चलायमान है इसलिए जन्व कुंडली बिशलेशन के समय सुर्ज किस भाव में है इसकी गहंता से, शुक्ष्मता से विबेचना करनी चाहिए तो चलिए, आज हम आपको बताते हैं कि आत्म शक्तिकारक ग्रह सुर्ज के साथ बुद्ध वा मंगल ग्रह की यूतिव द्रिश्टिपाद से किसी भी ब्यक्ति का करियर किस मार की ओर प्रसस्त होता है कि और किस मार की ओर वह चमकता है सुर्ज मंगल वा बुद्ध के प्रथम भाव में इस्तित होने पर करियर जो है किसी भी जातक की जनकुंडली में शुर्य अगर प्रथम भाव में मंगल और बुद्ध ग्रा के साथ युक्त हो तो ऐसे जातक के चेहरे पे एक बिसियस तरह की आभा होती है ऐसे जातक बलवान एवं समाज में अलग सी पहचान बनाते हैं ऐसे जातक को सरकारी शर्विस मिलने की सवाधिक संभावना बनी रहती है एवं ऐसे जातक उच्च पदों पर बिराज़वान होकर अपने छेत्र से जूड़े हुए कार्ज का नित्त पूर्ण रूप से करने में सफल रहते हैं खास कर ऐसे जातक सेना से जूड़े अधिकारी पर पर बिराज़ित और यहां तक की अपने रास्ट के सबसे बड़े पत को भी प्राप्त करते हैं उसे भी ससुसोरिक करते हैं ऐसे जातकों में गजब की पुरुवाभास शक्ती रहती है बेपार के दृष्टी से देखा जा तो ऐसे जातक एक बहुत बड़े उद्यमी बेपारी के रूप में उभरते हैं एवं देस ही नहीं वरन बिद्यसों में भी अपने नाम रोशन करते हैं ग्रहों के चाल से ही जीवन बहतर होता है माल सागरी ग्रंथ के अनुशार कहा गया है कि कुरूर ग्रहों मतलब शुर्य वर मंगल की यूती होने पर ऐसे लोग थोड़े जितिश शुभाब के हो जाते हैं